अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। Social Entrepreneurship में टेक्नोलॉजी का यूज़ कोई ऑब्वियस चीज़ नहीं है। जैसे हमने पिछले सेशन में बात की कि ये एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, एक कॉम्प्लेक्स फिनोमेना है कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए तो समझ आता है और बिजनेसेस ने जिस तरह टेक्नोलॉजी को एम्ब्रेस किया, जिस तरह उससे उन्होंने प्रॉफिट गेन किया, वो ऑब्वियस है। लेकिन Social Entrepreneurship के हवाले से ऐसा नहीं है। और ख़ास तौर पर उस वक्त जब हम डिप्राइव्ड और मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ की बात करते हैं, जिनकी एक्सेस नहीं है, जिनकी लिटरेसी नहीं है, जिनकी अफोर्डेबिलिटी नहीं है टेक्नोलॉजी के हवाले से, तो फिर ये रिलेशनशिप थोड़ा कॉम्प्लेक्स और हो जाता है। लेकिन मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ में, डिप्राइव्ड कम्युनिटीज़ में टेक्नोलॉजी और Social Entrepreneurship के हवाले से इनोवेशन जो है वो अब कोई नई बात नहीं रही, ये हो रहा है। सिर्फ समझने की हमें ज़रूरत ये है कि मार्जिनलाइज या डिप्राइव्ड कम्युनिटीज़ जो हैं उनके करेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, वो कौन सी हैं, और वहाँ पर फिर हमें अगली बात जो समझने की ज़रूरत है वो ये कि वहाँ पर टेक्नोलॉजी को Social Entrepreneurship के लिए यूज़ करने में हमें किन चीज़ों को कंसिडर करना होगा। जब हम डिप्राइव्ड कम्युनिटीज़ की बात करते हैं तो जहन में ब्राज़ील में जो फवेलाज हैं या अर्बन स्लम्स जिन्हें हम कहते हैं, बांग्लादेश और इंडिया के जो अर्बन स्लम्स हैं वो आते हैं, इस तरह की कम्युनिटीज़ हमारे जहन में आती हैं। लेकिन of course rural far flung communities जो हैं वो भी इसमें शामिल हैं, जो डिप्राइव्ड हैं बेसिक कम्युनिटीज़, पब्लिक फैसिलिटीज़ और सर्विसेज और टेक्नोलॉजी और इनोवेशन के जो फ़वाइद हैं उनसे वो डिप्राइव्ड हैं। ख़ास तौर पर ये कम्युनिटीज़ जो हैं उनमें जो तकलीफ़ देह बात है वो ये है कि गवर्नमेंट्स और सोसाइटीज़ ने इन लोगों को निगलेक्ट और एक तरह से अबंडन कर दिया हुआ है। वहाँ पे कोई लॉ नहीं है, आपने शायद मूवीज़ में, डॉक्यूमेंट्रीज़ में देखा होगा, स्लम्स हैं, बिजली के कनेक्शन इलीगल हैं, वहाँ पर कोई स्कूल नहीं है, वहाँ पर हेल्थ फैसिलिटीज़ नहीं है, क्राइम रेट बहुत ज़्यादा है। इसकी वजह यही है कि वहाँ पे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस काम नहीं कर रहे हैं। इन कम्युनिटीज़ को इंस्टीट्यूशनल वॉइड भी कहा जाता है कि एक अदारा जाती खला है जिसमें ये लोग रह रहे हैं, जहाँ कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं हैं।
लेकिन क्या वाकई ऐसा नहीं है? अगर गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस वहाँ इम्प्लीमेंट नहीं होते तो इन कम्युनिटीज़ के अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, ख्वाह वो कितने ही इनफॉर्मल क्यों ना हो, और वो उन कम्युनिटीज़ के कल्चर, उनका जो इकोनॉमिक कॉन्टेक्स्ट है, वो अर्बन है या रूरल है, जो उनकी जोग्राफ़ी है, जो पॉपुलेशन कंपोजिशन है, उसके हिसाब से वो रूल्स एंड रेगुलेशंस जो इनफॉर्मल रूल्स हैं वो वेरी करते हैं। और इससे चीज़ें और कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं कि कोई वन साइज़ फिट ऑल कोई फार्मूला नहीं है सोशल एंटरप्रेन्योर्स के पास कि वो किसी कम्युनिटी में जाकर, ख़ास तौर पर एक ऐसी कम्युनिटी जिसमें बिज़नेस करना शायद सेफ़ भी नहीं समझा जाता, वहाँ पे ना सिर्फ बिज़नेस करें बल्कि बिज़नेस के ज़रिए से सोशल इम्पैक्ट क्रिएट करने की कोशिश करें, और वो भी टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए जिसका उस कम्युनिटी के बहुत सारे लोगों ने शायद नाम भी ना सुना हो, लेट अलोन के वो उसको उन्होंने देखा हो या इस्तेमाल किया हो। ऐसे में सोशल एंटरप्रेन्योर्स को जो फैक्टर्स कंसिडर करना होते हैं उनमें से चंद एक जो हैं उनका हम यहाँ पर जिक्र करेंगे। सबसे इम्पोर्टेंट, कम्युनिटीज़, Deprived communities किस हद तक टेक्नोलॉजी और टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन से वाकिफ़ हैं जो कि कोई एंटरप्रेन्योर अपने एंटरप्राइज़ में यूज़ करने का सोच रहे हैं, कि वो उस इलाके में फॉर एग्जांपल सोशल मीडिया को यूज़ करने का सोचते हैं, तो क्या कम्युनिटी इस आइडिया से, सोशल मीडिया से वाकिफ़ है? आपको लगता होगा कि अब दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं है। दुनिया में ऐसी भी जगह हैं जहां अभी बिजली भी नहीं है, तो वहाँ पर सोशल मीडिया की एक्सेस डेफिनेटली लिमिटेड होगी और सोशल एंटरप्रेन्योर्स के चूँकि रिसोर्सेज महदूद होते हैं तो उन्हें बहुत सोच समझ कर टेक्नोलॉजी को चूज़ करना होगा जो वो कम्युनिटी वाकिफ़ हो, फेमिलियर हो। उसके बाद कम्युनिटी का एंगेजमेंट लेवल, कम्युनिटी कितनी विलिंग है, कितना उस रिसोर्स को इस्तेमाल, उस टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन को इस्तेमाल ऑलरेडी कर रही है या विलिंग है इस्तेमाल करने के लिए, और वो सर्विस जो है वो उनके लिए कितनी इम्पोर्टेंट है कि इवन वो एक नई टेक्नोलॉजी सीखने के लिए उसके लिए तैयार हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हेल्थ सर्विसेज जो हैं वो इंसान के सर्वाइवल के लिए इम्पोर्टेंट हैं, तो शायद लोग अगर उन्हें मोबाइल फ़ोन पे कोई ऐप हो जिसके ज़रिए से उन्हें बीमारियों के इलाज के बारे में कुछ बताया जा सके, डॉक्टर तक एक्सेस हो सके, तो वो उसको ज़रूर अडॉप्ट कर लेंगे। सो सोशल एंटरप्रेन्योर्स इनोवेट करते हुए ध्यान रखते हैं कि कम्युनिटीज़ जो है उनकी विलिंगनेस कितनी है।
फिर सबसे इम्पोर्टेंट उस कम्युनिटी का इंफ्रास्ट्रक्चर और वहाँ पर जो फैसिलिटीज़ मौजूद हैं, हमने थोड़ी सी पहले भी बात की कि क्या बिजली है, क्या इंटरनेट है, क्या और जो अल्टरनेटिव इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, कम्युनिकेशन का स्पेशली इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्योंकि ज़्यादातर मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ जो हैं वो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज़ हैं और वो इंटरनेट पर बेस करती हैं। तो क्या उस कंट्री का, उस कम्युनिटी का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो उस इनोवेशन को सपोर्ट करता है? अगर सोशल एंटरप्रेन्योर्स इन चंद बेसिक चीज़ों को जहन में रखते हुए इनोवेट करें और अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी चुन सकें तो डेफिनेटली वो ना सिर्फ उस कम्युनिटी में एक्सेप्टेंस पाएंगे बल्कि वो उसके सोशल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए एक इम्पैक्ट भी क्रिएट कर सकेंगे। Thank you.